हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ आप सभी खुश होंगे, मस्त होंगे अपने परिवार के साथ। आज मैं आपको आलू की इतनी टेस्टी रेसिपी बताने जा रही हूँ कि आप कहेंगे वाह क्या बात है। सबसे पहले हम देखिए आलू को हल्का सा उबालेंगे, उसके बाद हमारे मसाले आप देख लीजिए। एक टुकड़ा अदरक है, थोड़ा सा लहसुन है, चार पाँच अच्छे सात आठ दस कली समझ लीजिए। दो टमाटर हैं, तीन प्याज हैं छोटे साइज़ के, इन्हें मैं अभी मिक्सी में पीसूँगी। और ये है राजेश का सब्जी मसाला, बहुत ही बेस्ट स्वाद आता है सब्जी में डालने से। और थोड़ी सी मेथी है, देखिए थोड़ी सी आठ दस दाने मेथी है, आ, देख सकते हैं आप। और काली मिर्च है थोड़ी सी, एक बड़ी इलायची है, दो लौंग हैं। और लौंग का फूल हमेशा आप निकाल के डालिए, मैं हर वीडियो में बताती हूँ क्योंकि ये बहुत गर्म होता है, तो इसे निकाल दीजिएगा। ये है थोड़ी सी अजवाइन और थोड़ी सी सौंफ। अजवाइन डालने से बहुत ही भीनी भीनी खुशबू आती है, तो प्लीज़ अजवाइन डालना ना भूलिए, थोड़ी सी ही डालिएगा। सबसे पहले हम बड़ी इलायची को कुटनी वाले से कूट लेंगे बेलन से, और उसके हम दाने निकाल लेंगे, क्योंकि इसका छिक्कल बहुत ही हार्ड होता है तो वो पिसेगा नहीं मसाले में, रेसे रेसे से रह जाते हैं। तो इसलिए मैं जब उबालती नहीं हूँ मसाले को तो मैं इसका बीजा ही केवल डालती हूँ। तो इसके बीज हम निकाल लेंगे और फिर सारे मसालों को मिलाकर हम इसे पीस लेंगे बारीक बारीक मिक्सी में। अब देखिए मैंने सारे मसाले इसमें डाल दिए हैं और इसका फूल सबसे पहले हम निकालेंगे लौंग का। प्लीज़ एक बार बना के मेरी रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अदरक डालूँगी महीन महीन बारीक बारीक काट के, और आपको बहुत अच्छी लगेगी, बहुत स्वादिष्ट सब्जी बनेगी। तो मैंने अदरक डाल दी है। अब हम डाल देंगे इसमें काट के बारीक बारीक काट के टमाटर, प्याज, लहसुन और सारी जो मसाले मैंने खड़े लिए थे वो भी मैं इसी में डाल के पीस लूँगी। बारी बहुत महीन पीसिएगा, महीन पीसे तो बहुत अच्छी सब्ज़ी बनती है मसाले को, क्योंकि रसे की सब्ज़ी में महीन मसाला ही अच्छा लगता है, जो बहुत स्मूथ होता है। थोड़ा सा मिर्ची, हल्दी थोड़ी डालेंगे। राजेश मसाला मैं एक चम्मच डाल चुकी हूँ। मैं चार लोगों की सब्ज़ी बना रही हूँ, इसलिए आपको इतना सामान बता रही हूँ। अगर आप ज़्यादा लोगों की सब्ज़ी बनाइए तो आप सामग्री को बढ़ा भी सकते हैं। तो देखिए मैंने मसाला पीस लिया है, कितना महीन मसाला पीस के तैयार हो गया है हमारा। इधर हमारी आलू हल्की सी भाप लग चुकी है, आलू आलू में उबाली नहीं है मैंने, केवल भाप लगाई है और सीटी नहीं लगाई है इसमें। ये अधकच्ची आलू आप समझ लीजिए हैं, इन्हें छील लेंगे। और छीलने के बाद ये छोटी आलू नहीं है, बड़ी बड़ी हैं, तो हम इन्हें पीस में दो पीस में काट लेंगे।
ताकि हम इसे सामग्री, जो मैं आपको डिश बताने जा रही हूँ, वो अच्छे से बन सके, क्योंकि बहुत बड़ी बड़ी आलू होती है तो वो डिश अच्छी नहीं लगती। सबसे पहले चाकू से हम इसमें निशान बना लेंगे, ताकि हमारा मसाला, नमक सब अंदर तक जा सके। अब हम इन्हें दो पीस में काट लेंगे। आप ये सब ये टेस्टी रेसिपी खाएंगे तो ज़रूर तारीफ़ करेंगे मेरी। और प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिए, क्योंकि आप लोग कमेंट करते हैं तो मेरा थोड़ा उत्साह बढ़ जाता है। मैं अभी नई नई यूट्यूबर हूँ, प्लीज़ मेरा उत्साह बढ़ाइए, प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिए। और जो मैं मसाला मैंने पीसा था, उसे एक चम्मच हम इसमें आलू में डाल लेंगे और कोई भी मसाला हम नहीं मिलाएंगे इसमें। और इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे, थोड़ा सा नमक डाल के इसमें हम देखिए एक एक आलू में हम सारा मसाला इसका लगा रहे हैं हल्का हल्का, क्योंकि ये पिस चुका है तो इसको एक एक आलू में ही आपको लगाना पड़ेगा। और मैंने ये मसाला इसलिए मिलाया है कि अलग से किसी भी मसाले को मिलाने की ज़रूरत नहीं इसमें, सारे मसाले मिक्स हैं। तो इसीलिए मैं जब भी मसाला पीसती हूँ तो ऐसे ही अगर सब्ज़ी में मिला के रख देती हूँ और ऊपर से कोई भी मसाला नहीं मिलाती। अब हम इसको देखिए मैंने मिला के रख दिया है, इसमें नमक भी मैंने डाला था। हो सकता है मैं भूल गई हूँ दिखाना आपको वीडियो में, क्योंकि मैं खुद अपनी वीडियो बनाती हूँ, रिकॉर्ड करती हूँ, इसलिए कभी-कभी हो जाता है ऐसा। अब ये दही बड़े का दही था, मेरे पास आज दही नहीं था, दही मैं इसमें ज़रूर डालती हूँ, तो मैंने दही बड़े बनाए थे, उसी का दही है, इसमें मसाले भी सारे पड़े हैं। तो वही दही हम एक चम्मच डाल लेंगे इसमें और उसे भी इसी में मिक्स कर देंगे और इसे हम 20 मिनट के लिए रख देंगे ऐसे ही ढक के, ताकि ये अच्छी तरह इसमें अंदर तक व्याप्त हो जाए। और तब इसमें ये जो मैं बनाऊंगी बहुत ही टेस्टी बनेगा, ये डिश बहुत टेस्टी बनता है। कभी आप बना के प्लीज़ एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। अजवाइन डालना मत भूलिएगा, अजवाइन से इसमें बहुत ही बढ़िया खुशबू आ जाती है। अब 20 मिनट हो चुके हैं, कढ़ाई में मैंने तेल गरम कर लिया है। एक एक करके मैं इसे तल लूँगी गोल्डन ब्राउन होने तक। हम इसे एक एक करके धीरे धीरे डालेंगे और तेल तेज़ आंच पे ही रहे तो ज़्यादा अच्छा है। जब आप आलू डालने लगिए, क्योंकि मेरी प्रैक्टिस है, अगर आप बच्चे हैं, बाहर रहते हैं मम्मी पापा मम्मी से, तो प्लीज़ इसकी गैस की फ्लेम थोड़ा धीमा कर लीजिएगा, क्योंकि आप तेज़ आंच पे डालेंगे तो छिट्टियाँ पड़ेंगी। मेरी आलू गोल्डन ब्राउन हो चुकी हैं और तेल में ही पक गई हैं। अब इन्हें ज़्यादा उबालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि ये पहले मैंने हल्की भाप दी थी इन्हें और अब मैंने इन्हें मसाला लगा के रखा था, फिर तला है, तो वैसे ही आलू पक चुकी हैं। और देखिए एक एक करके मैं निकाले ले रही हूँ और ये गोल्डन ब्राउन हो चुकी हैं। आप इसे ऐसे भी खाइए तो बहुत स्वादिष्ट आलू लगती है, लेकिन आगे मैं इस रेसिपी को और दिखाऊंगी आपको कैसे बनाती हूँ। देखिए सारी आलू मैंने तल ली हैं। अब मैं इस कढ़ाई में तेल डाल दूँगी, तीन चमचे छोटे चम्मच तेल। ये देखिए मेरी आलू कितनी अच्छी लग रही है देखने में, कितना अच्छा कलर आया है। तेल गरम ही था तो मैंने सारा मसाला इसमें डाल दिया है जो मैंने पीस के रखा था। अब हम मसाले को बहुत अच्छे तरीके से भूनेंगे। देखिए मसाला कितने अच्छे से पक रहा है, तेज़ आँच है। और अब इसमें दही डाल देंगे थोड़ा सा। हमारा मसाला अच्छे से पक चुका है, इसलिए आपको ये गाढ़ा लग रहा है, थोड़ा पानी जैसा, क्योंकि मैंने इसमें टमाटर दो डाले थे और ये चार लोगों की सब्ज़ी केवल मैं बना रही हूँ। देखिए ग्रेवी कितनी अच्छी बनी है और कितना कलर इसका प्यारा आया है। इसी में हम आ, सारी आलू डाल देंगे और फिर थोड़ा सा पानी डालेंगे, आधा ग्लास, इससे ज़्यादा नहीं। और उसके बाद नमक डाल देंगे स्वादानुसार। बस इधर मैं रोटी भी सेक रही हूँ क्योंकि मेरे हस्बैंड को जाना भी है। देखिए सब्ज़ी हमारी उबलने लगी है, बस एक उबाल आए, बस सब्ज़ी आप उतार के रख दीजिए। बहुत ही अच्छी सब्ज़ी दो मिनट के अंदर बनती है। पहले आपको खाली थोड़ा तलने में टाइम लगता है, सब्ज़ी बनने में टाइम बिल्कुल नहीं लगता, क्योंकि उबली हुई आलू है हल्की सी, और फिर आप तेल में पकाएंगी तो वैसे ही दो मिनट में पक जाती हैं। हमारी सब्ज़ी रेडी हो चुकी है। कलर देखिए कितना प्यारा आया है, खाने में भी ये इतनी ही स्वादिष्ट है। प्लीज़ ज़रूर इसको ट्राई कीजिएगा। और हमारी सब्ज़ी बन के तैयार है, तो चलिए हम सब मिलकर इस सब्ज़ी का आनंद उठाते हैं। और प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिएगा मेरी रेसिपी पर, तो मुझे उत्साह मिलता है आपके कमेंट से। बहुत बहुत धन्यवाद।